देश में इस समय सबसे ज्यादा चर्चा Gyanvapi Masjid को लेकर हो रही है। दावे किए जा रहे हैं कि मंदिर में शिवलिंग मिला है और हिंदू पक्ष अब पूजा का अधिकार मांग रहा है। दूसरी ओर मुस्लिम पक्ष का दावा है कि मस्जिद तीन शताब्दी पुरानी है, इस पर कोई विवाद नहीं था। उन्नीस सौ सैंतालीस में भी इस पर कोई विवाद नहीं हुआ और जब भी कुछ विवाद हुए तो फैसला मस्जिद के पक्ष में ही आया। लेकिन अचानक अब इसे विवाद में घसीट लिया गया है। विवाद सिर्फ Gyanvapi Masjid को लेकर नहीं है, बल्कि Mathura की ईदगाह मस्जिद का मामला भी अदालत में पहुंच गया है। यह मामला पूजा की अनुमति का नहीं, जमीन का है और सबसे बड़ी बात, कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली है। मुस्लिम पक्ष का दावा है कि कोर्ट याचिका स्वीकार नहीं कर सकता, उसे सुनवाई का अधिकार नहीं है, क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे में संसद में कानून बना था जिसमें साफ-साफ कहा गया है कि जो धर्मस्थल उन्नीस सौ सैंतालीस से पुराना है उसे बदला नहीं जाएगा। तो आज हम इन्हीं मुद्दों पर चर्चा करेंगे। मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। तो आज की स्पेशल रिपोर्ट में हम जानेंगे क्या है वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे और क्यों इस एक्ट के बावजूद कोर्ट में पहुंच गए Mathura काशी के मुद्दे। Mathura काशी का मामला ही नहीं, आज हिंदू पक्ष की ओर से उन चार हजार मस्जिदों पर भी दावा किया गया है जिसके बारे में उनका तर्क है कि वो मंदिर की जगह पर खड़ी हैं। ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि सभी मामले कोर्ट में आ गए तो फिर संसद के बनाए कानून का आखिर क्या होगा? Modi Sarkar इन कानून को ही रद्द कर देगी या फिर सुप्रीम कोर्ट इस कानून को साइड रख देगा? अगर कानून रहा और पुराने धर्मस्थलों को लेकर मुकदमे भी शुरू हो गए तो फिर संसद के बनाए कानून का महत्व क्या रहेगा? तो सबसे पहले समझते हैं कि वर्शिप एक्ट की जरूरत ही क्यों पड़ी। दरअसल उन्नीस सौ इक्यानवे में जिस समय देश में कांग्रेस की सरकार बनी और पीवी नरसिंह राव देश के प्रधानमंत्री बने, तब देश में अयोध्या आंदोलन अपने चरम पर पहुंच चुका था। हिंदू संगठन कार सेवा के नाम पर हर महीने अयोध्या में बड़ा आयोजन करने लगे थे, जिससे अयोध्या में बनी बाबरी मस्जिद को खतरा पैदा हो गया था। सिर्फ अयोध्या नहीं, Mathura, काशी और दूसरे तमाम धर्म स्थलों पर सवाल उठाए जाने लगे थे। ऐसे में देश का सांप्रदायिक सौहार्द ना बिगड़े, इसलिए केंद्र की कांग्रेस सरकार संसद में प्लेस ऑफ वर्शिप विधेयक लेकर आई, जिसे संसद में पास किया गया और इसके साथ ही अस्तित्व में आया प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे, यानी पूजा स्थल अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे। इस कानून की धारा दो में कहा गया है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में मौजूद किसी धार्मिक स्थल में बदलाव के विषय में अगर कोई याचिका कोर्ट में पेंडिंग है तो उसे बंद कर दिया जाएगा, उसकी अब सुनवाई नहीं होगी। वर्तमान में जो स्थिति है वो ही कायम रखी जाएगी। इस अधिनियम की धारा तीन के अनुसार किसी भी धार्मिक स्थल को पूरी तरह या फिर आंशिक रूप से किसी दूसरे धर्म में बदलने की अनुमति नहीं होगी। एक धर्म के पूजा स्थल को दूसरे धर्म के रूप में ना बदला जाए और ना ही एक ही धर्म के अलग खंड में बदला जाए। इस अधिनियम की धारा चार एक के अनुसार पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को धर्मस्थल का चरित्र जैसा था उसे वैसा ही बरकरार रखा जाएगा। इस अधिनियम की धारा चार दो कहती है, उन मुकदमों और कानूनी कार्यवाहियों पर तत्काल रोक लगा दी जाए जो प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट के लागू होने की तारीख पर पेंडिंग थे।
प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट की धारा पाँच में कहा गया है कि ये एक्ट राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद मामले और इससे संबंधित किसी भी मुकदमे, अपील या कार्रवाई पर लागू नहीं होगा। राम जन्मभूमि का आंदोलन उस समय अपने चरम पर था जबकि काशी Mathura को लेकर सुगबुगाहट चल रही थी, इसीलिए अयोध्या विवाद को इस कानून से अलग रखा गया था। कानून बनाने के पीछे सरकार का मकसद साफ था कि वो अयोध्या जैसा दूसरा विवाद नहीं चाहती थी और अयोध्या विवाद की छाया इस कानून पर नहीं पड़े, इसलिए अयोध्या विवाद को इस कानून से दूर रखा गया था। वर्शिप एक्ट में साफ-साफ कहा गया है कि किसी भी धार्मिक स्थल में बदलाव नहीं किया जा सकता, उसे दूसरे धार्मिक स्थल में नहीं बदला जा सकता, यानी ना तो Gyanvapi Masjid को मंदिर में बदला जा सकता है और ना ही Mathura की ईदगाह मस्जिद को श्री कृष्ण जन्मभूमि को सौंपा जा सकता है। जब कानून में साफ-साफ लिखा है तो फिर क्यों ये मामले कोर्ट में पहुंच चुके हैं और कोर्ट क्यों सुनवाई को लेकर तैयार हो गया है? इसे लेकर मुस्लिम पक्ष अब कोर्ट के आदेश पर ही सवाल उठाने लगा है। अगर कानून संसद ने बनाया है तो उसका पालन कराने की जिम्मेदारी किसकी है? सवाल में ही जवाब भी दिया गया है और जवाब है कानून का पालन कराने की जिम्मेदारी कोर्ट की है। लेकिन कोर्ट ने ही इस मामले की सुनवाई शुरू करने की अनुमति दे दी है, जिसके बाद सवाल उठ रहे हैं कि क्या चालीस हजार और मस्जिदों के मामले कोर्ट में आने वाले हैं, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि इन्हें मंदिर की जमीन पर बनाया गया है। अगर मस्जिद की खुदाई हो तो नीचे मंदिर के अवशेष मिलेंगे। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसा संभव है तो ये आपकी गलत सोच है। ये अभी के हालात में बिल्कुल मुमकिन नहीं है। ये तभी संभव हो सकता है जब वर्शिप एक्ट को हटा दिया जाए, या तो संसद इस कानून को वापस ले ले या फिर सुप्रीम कोर्ट इस कानून को अवैध घोषित कर दे। वैसे सुप्रीम कोर्ट में इस कानून की वैधता को लेकर सुनवाई भी चल रही है। इस बीच काशी और Mathura के मामलों की सुनवाई भी शुरू हो गई है। Gyanvapi मामले की सुनवाई पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा था कि ये मामला टाइटल सूट का नहीं है, पूजा के अधिकार से जुड़ा है और वर्शिप एक्ट में कहीं भी पूजा का अधिकार को रोकने की बात नहीं की गई है, सिर्फ धर्मस्थल को बदलने पर रोक लगाई गई है। अभी भी हिंदू पक्ष की जिस याचिका पर जिला जज को सुनवाई के लिए कहा गया है वो पूजा के अधिकार से जुड़ी हुई है, लेकिन Mathura की ईदगाह मस्जिद और श्री कृष्ण जन्मभूमि का विवाद जमीन को लेकर चल रहा है। कोर्ट ने श्री कृष्ण विराजमान को मुख्य पक्ष मान लिया है। Mathura कोर्ट ने श्री कृष्ण विराजमान की ओर से दोस्त बताने वाली रंजना अग्निहोत्री और छह अन्य की पुनर्विचार याचिका को स्वीकार कर लिया है। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि याचिकाकर्ताओं की ओर से समझौता और उसके बाद समझौता डिक्री को चुनौती दी गई है। उन्नीस सौ अड़सठ में विवादित जमीन के बंटवारे की समझौता डिक्री हुई थी। याचिकाकर्ताओं की ओर से इसे चुनौती दी गई है। मुस्लिम पक्ष की ओर से इसे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ का उल्लंघन कहा गया है। इस पर कोर्ट ने कहा कि वर्शिप एक्ट की धारा चार की उपधारा दो में साफ लिखा है कि इसके लागू होने यानी वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे के पहले किसी कोर्ट, न्यायाधिकरण या अन्य प्राधिकारी के स्तर पर पूजा स्थलों से संबंधित केस को निपटाया गया हो, उस पर यह प्रभावी नहीं होगा, क्योंकि यहां उन्नीस सौ अड़सठ के मामले को चुनौती दी गई है, इसीलिए कोर्ट इसकी सुनवाई करेगा। इसके साथ ही Mathura की अदालत ने दोनों ही पक्षों को जमीन से जुड़े साक्ष्य उपलब्ध कराने के निर्देश भी दे दिए। तो कोर्ट के फैसले से साफ है कि भले ही Mathura में ईदगाह मस्जिद की जमीन को लेकर सुनवाई हो रही है, लेकिन Gyanvapi Masjid के मामले में जमीन विवाद पर सुनवाई नहीं हो सकती। Gyanvapi को लेकर वर्शिप एक्ट उन्नीस सौ इक्यानवे लागू होगा और उन सभी चालीस हजार मस्जिदों को भी इस एक्ट से संरक्षण मिलेगा, जिसे लेकर हिंदू पक्ष की ओर से दावा किया जा रहा है कि वहां पहले मंदिर थे और उन्हें वापस लिया जाएगा। इसीलिए बीजेपी के अंदर से ही अब ये मांग उठ रही है कि वर्शिप एक्ट को वापस ले लिया जाए, लेकिन ये इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि इस समय पहले से ही सांप्रदायिक विभाजन को लेकर Modi Sarkar बुरी तरह से घिरी हुई है। तो आज के इस स्पेशल रिपोर्ट में बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे एक और स्पेशल रिपोर्ट के साथ। नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।